हम में से अधिकतर लोगों के साथ ऐसा होता है कि हर दिन रात में अचानक से उनकी नींद तीन से चार के बीच खुल जाती है। अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो आपको ये वीडियो ज़रूर देखनी चाहिए। नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका फिर से हमारे इस YouTube channel पर। मित्रों, वीडियो शुरू करने पहले आप सबसे एक विनम्र निवेदन है कि अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मित्रों, अगर अचानक आपकी नींद रात में तीन बजे खुलती है तो वो आपको किस बात का संकेत देता है? इसके पीछे छिपा हुआ है एक गहरा दैवीय रहस्य। आइए जानत हैं। बहुत से लोगों की नींद अचानक रात तीन बजे के करीब खुल जाती है। अगर आपके साथ भी हर दिन ऐसा हो रहा है तो इसके पीछे का कारण जान लीजिए। कहा जाता है कि रात को तीन से पाँच बजे के बीच नींद खुलती है तो यह दैवीय शक्ति के लक्षण हैं। कोई दैवीय शक्ति आपको संदेश देना चाहती है, आपको कुछ समझाना चाहती है। यदि आप हर दिन तीन बजे के आसपास अचानक जाग जाते हैं तो इसका मतलब है कि सृष्टि और दैवीय शक्ति चाहती है कि आप जाग जाएं और अपने इष्ट देवता की पूजा करें। आपको भगवान का जाप करना चाहिए क्योंकि कई शक्तियां आपको पाने के लिए इंतजार कर रही हैं। subah 3 baje se साढ़े चार बजे के बीच का समय देवताओं का समय माना जाता है। इसे brahmamuhurat भी कहते हैं। अगर आप रोजाना इस समय अपने आप जाग जाते हैं तो इसका मतलब है कि दैवीय शक्ति चाहती है कि आप इसी समय जागें। ऐसे में आपको कुछ देर जागकर अपने इष्ट देव की पूजा करनी चाहिए। इस समय आपकी पूजा सीधे भगवान तक पहुंचती है। समय के साथ आप इसके कारण अपने जीवन में चमत्कारी परिणाम देख सकते हैं। brahmamuhurat या अमृत वेला क्या है? brahmamuhurat रात्रि के अंतिम प्रहर का तीसरा भाग है। धर्म शास्त्रों में निद्रा का त्याग करने का यह सर्वोत्तम समय है। ब्रह्मा का अर्थ परम तत्व है। मुहूर्त अर्थात अनुकूल समय। brahmamuhurat को अमृत वेला भी कहा जाता है। अमृत का अर्थ है जो जीव को अमरता प्रदान करता है और वेला का अर्थ है समय। अमृत वेला का अर्थ है चिरंजीवी बनाने या अमरता देने का समय। इस दौरान कुछ समय के लिए भी किया गया योगाभ्यास आत्मा को उस आध्यात्मिक आनंद की अनुभूति कराता है जो अमृत पीने वाले को अनुभव होता है।
अमृतवेला अर्थात वह समय जब भगवान स्वयं अपने भक्तों को अमृत पिलाने आते हैं और जो उस अमृत को नहीं पी पाता उसे आनंद नहीं मिलता। अमृतवेला के समय इस आकाश में उस समय ब्रह्मांड में सकारात्मक ऊर्जा बहुत तेजी से प्रवाहित होती है, क्योंकि उस समय नकारात्मक ऊर्जा सो रही होती है और उस समय सकारात्मक ऊर्जा जाग रही होती है। रात को 3 बजे क्यों नहीं उठना चाहिए? यह प्रश्न गलत है, क्योंकि प्रातः 3 से 5 बजे तक brahmamuhurat का समय होता है, जब आपका मन पूरी तरह से शांत मन से आसानी से एकाग्र हो सकता है। या इस समय आप ईश्वर से जुड़ सकते हैं या सोच सकते हैं कि अपने अच्छे विचारों को अपने जीवन में कैसे लाया जाए। सकारात्मक ऊर्जा उस समय जागृत होती है। इसका क्या अर्थ है? इसका अर्थ है कि ईश्वर की दैवीय शक्तियां चारों ओर घूम रही हैं। उस समय यदि आप भगवान का जप ध्यान करते हैं तो उनकी कृपा सहज ही प्राप्त हो जाती है। रात को 3 से 5 बजे उठने का क्या मतलब है? सृष्टि चाहती है, आपका गुरु चाहता है, आपका ईश्वर चाहता है, ईश्वरीय शक्ति चाहती है कि आप जाग जाएं, आप ईश्वर को याद करें, आप ईश्वर का जाप करें, क्योंकि बहुत सी शक्तियां आपका इंतजार कर रही हैं जिन्हें आपको प्राप्त करना है। क्या है ये शक्तियां? ये शक्तियां सकारात्मक ऊर्जाओं से भरी हुई हैं जो आपको निरोगी बनाएंगी, धन-धान्य से भर देंगी, भक्ति से भर देंगी। अगर आप सुबह उठकर पूजा करते हैं तो आपके शरीर में कई शक्तियों का वास होने लगता है। ये सभी संकेत दैवीय शक्ति द्वारा दिए जा रहे हैं। ये दैवीय शक्तियां दैवीय हैं। आप जो चाहते हैं, आप सुबह उठते हैं। भगवान अपने प्यारे भक्तों और प्यार करने वालों को सुबह जगाते हैं। एक नटखट बच्चे की तरह माँ उसे दुलार कर सुला देती है और सोचती है कि अगर ये ज्यादा देर सोएगा, जागेगा तो शरारत करेगा और कोई काम नहीं करने देगा। लेकिन जो माँ अच्छी संतान होती है, जब बेटा उससे ऐसा या कुछ भी करने की बात करता है तो वह उसे उठा लेती है। इसी प्रकार भगवान अपने प्रिय भक्तों और प्रियजनों को प्रातः काल ही जगा देते हैं। आप देखेंगे कि कुछ लोगों को पूरी रात नींद नहीं आती और सुबह 4 बजे सो जाते हैं। सवेरा क्यों आया? क्योंकि समय तो ईश्वर के ही आशिकों का ही है। यह समय भगवान के भक्तों का है।
भक्त तो ऐसे होते हैं जिनको भगवान प्यार करते हैं। brahmamuhurat में उठने से क्या फायदा होता है? brahmamuhurat के समय जितना संभव हो इस समय में की गई दैवीय शक्ति, ध्यान और पूजा पर ध्यान देना निश्चित रूप से बहुत फलदायी होता है। ऐसा माना जाता है कि जो लोग brahmamuhurat में उठकर विधि विधान से जीवन व्यतीत करते हैं उन पर सदैव दैवीय कृपा बरसती है, क्योंकि brahmamuhurat में पूजा करने से शीघ्र ही दैवीय कृपा प्राप्त होती है। माना जाता है कि भगवान सुबह ब्रह्मांड में विचरण करते हैं। brahmamuhurat के समय पूरा वातावरण शांत और निर्मल होता है। इस काल में देवी देवता विचरण कर रहे होते हैं। सत्वगुणों की प्रधानता होती है। प्रमुख मंदिरों के कपाट भी brahmamuhurat में ही खुल जाते हैं और brahmamuhurat में ही भगवान की पूजा अर्चना करने का विधान है। तो ये थी मित्रों subah 3 se 5 baje nind khulne का रहस्य। आशा करते हैं आपको हमारी ये जानकारी पसंद आई होगी। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।